Sikkim के राय समुदाय का सबसे बड़ा धार्मिक त्योहार Sakewa अब राजनीतिक मुद्दा बन गया है। Akhil Kirat Rai Sangh का आरोप है कि विपक्षी पार्टी SDF Sakewa त्योहार को लेकर राजनीति कर रही है। Akhil Kirat Rai Sangh Namchi में आगामी 26 दिसंबर को इस त्योहार का राज्यव्यापी आयोजन करने जा रहा है, जबकि SDF की ओर से 30 दिसंबर को इसका आयोजन किया जा रहा है। Northeast Live से खास बातचीत में संघ के प्रचार सचिव आशित राय ने कहा कि SDF अपने राजनीतिक लाभ के लिए राय समुदाय को बांटने की कोशिश कर रही है।
राई जाति का जो Sakewa पर्व है उसको लेकर अभी राजनीति शुरू हुआ है। छब्बीस तारीख Akhil Kirat Rai Sangh Namchi में Sakewa मना रहा है, दूसरी एक ग्रुप है वो तीस तारीख लेक्चर में मना रहा है। क्या है विवाद, क्यों हुआ है?
विवाद एक्चुअली कुछ भी नहीं है, ये सोचने वाली बात है और ये सब माइंडसेट की बात है। देखिए, ए के आर एस जो उन्नीस सौ नब्बे के दशक से जो एक पंजीकृत है और ये ए के आर एस Sikkim का सारा, अ, किरात राई का एक बड़ा संस्था है। और अभी जो लेकसेप का आप जो बात कर रहे हैं, जो तीस तारीख वो सेलिब्रेट कर रहे हैं वहाँ पे, देखिए ऐसा है, छब्बीस तारीख को आधिकारिक रूप से स्टेट हॉलिडे है, लेकिन अगर कोई ए के आर एस के बैनर पर कोई Sakewa नहीं करना चाहता है, जैसे कि मैंने भी आप सुना है, इधर उधर से पता चला है कि तीस तारीख को एक लेकशेप में जो वेस्ट Sikkim में पड़ता है वहाँ पे एक Sakewa अभी सेलिब्रेट हो रहा है। लेकिन इसमें राजनीति कर, कारण राजनीति तो उतना है ही नहीं, लेकिन राजनीति कर रहा है यहाँ पे।
प्रेसिडेंट जो सेलिब्रेशन कमेटी के प्रेसिडेंट जो पूर्व विधायक भोजराज राय है, उन्होंने बताया कि तीस तारीख का जो हो रहा है उसमें के पीछे SDF पार्टी है। क्या क्यों लगता है कि इसके पीछे SDF पार्टी है?
देखिए, कहीं ना कहीं तो आपको जहाँ पे थोड़ा चिंगारी लगेगा, आग लगेगा, वहाँ तो धुआं जरूर उठेगा। ये कहीं कहीं हंड्रेड में नाइन्टी परसेंट तो सत्य है। अब देखिए, अभी राजनीतिक माहौल हो रहा है, दो तीन महीना बाद में यहाँ पे एक इलेक्शन का एक, आ, मोड़ आ गया है, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं विपक्षी दल इस पे, आ, इसमें खेल रहा है, कहीं ना कहीं खेल रहा है, हम लोग को लग रहा है कहीं ना कहीं खेल रहा है। अगर ये, यस, ये सब हो रहा है तो ये अच्छी बात नहीं है।